फ्रेंड्स, एक क्वेश्चन आप लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे हो कि अगर b.ed में चाहे फर्स्ट ईयर हो या फिर आप सेकेंड ईयर हो, आप लोग बोल रहे हो कि अगर आप लोग का एक एग्ज़ाम छूट गया है तो क्या होगा, राइट। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। तो आप लोग जो है फेल हो जाओगे या फिर आपका परसेंटेज बनेगा नहीं बनेगा, उसका क्या रास्ता है। आज मैं आप लोगों को जो है डिटेल से and according to university rule के अकॉर्डिंग जो है मैं आपको सब बताऊंगी कि आप लोग क्या कर सकते हो और किस तरह से जो है आपका परसेंटेज फिर से बनेगा और आप पास होगे कि क्या होगे, सारी चीज़ें हम जानेंगे इस वीडियो में। सो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको पूरे अच्छे तरीके से बात समझ में आए जो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। अगर आप जो है सीटेट क्रैक करना चाहते हैं तो सीटेट का हमारा सेकेंड बैच जो है सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर मीन्स कल से स्टार्ट हुआ है। कल हमारा इंट्रोडक्शन क्लास था, सिलेबस हमने डिस्कस किया। आज से हमारा फर्स्ट क्लास प्रॉपर क्लास जो है स्टार्ट होने वाला है। तो अगर अब अगर अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। जो नंबर दिया गया है उस पर कॉल या मैसेज करना है। सीटेट के लिए हमने एक सेकेंड जो है चैनल क्रिएट किया है जिसमें हम लोग सीटेट एंड टेट से रिलेटेड मटेरियल, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करवाया जाएगा, आपको क्लासेस प्रोवाइड किए जाएंगे। तो वो चैनल भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप लोग के लिए हेल्पफुल रहेगा। उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए बात करते हैं कि अगर आप लोग को b.ed exam में कोई एक पेपर आपका छूट जाता है तो क्या होगा। देखो यहाँ पे मैं एग्जैक्टली आपको रूल के अकॉर्डिंग बताऊंगी, कुछ भी अपने मन से नहीं, वो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्या है। सबसे पहला तो ये आपके सिलेबस में रहता है, ये अपलोडेड रहता है नेट पर, ये रूल है। अब इसको समझो। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, in case student fulfil the above requirement is eligible to sit in the B.Ed. मतलब आपको जो है अपना जितने क्लासेस होते हैं वो करना है, तब आप b.ed में बैठ पाओगे। यहाँ पर देख लो, यहाँ पे theory and practice uh, for teaching examination passes in practical but fails in theory examination, then he she shall be permitted to appear as an ex student. अगर आप थ्योरी एग्जाम में फेल हो जाते हो तो आप एज अ एक्स स्टूडेंट जो है एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। ये एक पॉइंट क्लियर हुआ। और डिटेल से क्रिएट देखते हैं कि आ, क्या हो सकता है। यहाँ पे आप सी नंबर पॉइंट देख सकते हो, a candidate who fails in any compulsory और ऑप्शनल थ्योरी पेपर और practical activities will be treated as fail in the entire examination. अगर आप प्रैक्टिकल में या फिर थ्योरी पेपर में फेल हो जाते हो, एक भी पेपर में अगर आप फेल हो जाते हो तो आप जो है पूरी तरीके से फेल करार दिए जाओगे, ठीक है। आप पूरा आपका फेल हो जाएगा। हो सकता है कि जैसे अगर मैं बोलूँ तो नॉलेज एंड करिकुलम आपका एग्जाम दिया छूट गया है और बाकी सारा पेपर दिया है आपने, बाकी सारा पेपर बहुत अच्छा गया है, तो भी आप फेल हो गए। इसका रास्ता क्या है? तो इसका रास्ता है, however the candidate can appear in the improvement of the examination back paper as per the university rules.
तो आप जो है बैक पेपर दोगे। यूनिवर्सिटी का रूल है कि अगर आपका कोई एग्जामिनेशन छूट जाता है, आप नहीं देते हो या बच्चे फेल हो जाते हैं तो उनको बैक पेपर देना होता है। इसको हम लोग जो है दो नाम से जाना जाता है, इम्प्रूवमेंट ऑफ द एग्जामिनेशन के नाम से जाना जाता है या बैक पेपर के नाम से जाना जाता है। जो यूनिवर्सिटी का रूल है वो आप दे सकते हो। तो जब भी बैक पेपर का फॉर्म निकलेगा आपको फिल करना है एंड देन एग्जाम देना है उस पेपर के जिसमें फेल हुए हैं वही पेपर, एंड देन आपका रिजल्ट तब बनेगा, ठीक है। और बाकी कुछ नहीं। In first year each candidate will be examine, चाहे आप प्रैक्टिकल में हो या फिर आप थ्योरी में हो, दोनों में आपका यही रूल चलता है। तो ये आपको क्लियरली अच्छे से समझ में आया कि अगर आप किसी भी पेपर में फेल हो जाते हो या कोई पेपर आप देने नहीं जा पाए हो, आपसे छूट गया है, तो बैक पेपर का फॉर्म निकलेगा या इम्प्रूवमेंट ऑफ द एग्जामिनेशन का फॉर्म निकलेगा, उसको फिल करना है एंड देन एग्जाम देना है। इसके लिए आपको अपने कॉलेज के टच में रहना होगा, अपने यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है उसको हमेशा टाइम टू टाइम पे चेक करते रहना होगा, बस यही रूल है, ठीक है। आई होप कि ये चीज़ आपको क्लियर हो गई हो और आप कोई कंफ्यूजन नहीं रहा हो। बहुत लोगों का छूटा है एग्ज़ाम, मुझे पता है, चाहे अवध यूनिवर्सिटी के हो, आगरा यूनिवर्सिटी के हो, तो आप लोग इस चीज़ को जरूर फॉलो कीजिएगा ताकि आपका आगे का टाइम बर्बाद ना हो। सो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड और कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो इस वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा या फिर इंस्टाग्राम पे फॉलो करके हमें मैसेज कर दीजिएगा। फिर मिलूंगी, till then have a nice day.